हेलो एवरीवन, welcome back. कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं आप लोग बहुत अच्छे होंगे। डियर स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो के माध्यम से मैं आप सभी लोगों को यूपी Free Tablet Smartphone योजना से रिलेटेड एक महत्वपूर्ण जानकारी देने वाला हूं। डियर स्टूडेंट्स, आज का ये वीडियो आप सभी लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल और इम्पोर्टेंट होने वाला है, सो वीडियो को कंप्लीट जरूर से ज़रूर देख लीजिएगा। डियर स्टूडेंट, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि यूपी स्टेट के अंतर्गत यूपी Free Tablet Smartphone योजना चलाई जा रही है, जिसके अंतर्गत बहुत सारे स्टूडेंट्स को इस योजना का लाभ मिल चुका है। आप सभी लोगों को भी इस योजना का लाभ मिले, इस बात को ध्यान में रखते हुए आज का ये वीडियो मैं बना रहा हूँ। सभी लोगों के माइंड में यही रहता है कि सर इस योजना का लाभ लेने के लिए हमें कहाँ आवेदन करना होगा, किस तरीके से आवेदन करना होगा और कब हमें इस योजना का लाभ मिल पाएगा। इसलिए मैं आप सभी लोगों को ऑफिशियल वेबसाइट की स्क्रीनशॉट पर लेकर के आया हूं। ये ऑफिशियल वेबसाइट है जो कि यूपी Free Tablet Smartphone योजना के क्रियान्वयन के लिए डिजी शक्ति पोर्टल बनाया गया है। सारी की सारी प्रोसेसेस यहीं पर होती हैं। कोई इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन जारी होता है तो यहीं जारी होता है, स्टूडेंट से रिलेटेड कोई इंफॉर्मेशन होती है तो यहाँ पर रहता है, और हर एक प्रकार की जानकारी, हर एक प्रकार की अपडेट यहाँ पर देखने के लिए मिलती है। कहाँ पर कैसे क्या है, सारी बातें यहाँ मिलती हैं। तो ऑफिशियल वेबसाइट से मैं एक स्क्रीनशॉट लिया हूँ जिसमें स्टूडेंट्स को क्या करना होता है इस योजना का लाभ लेने के लिए, वो चीजें यहाँ पर बताई गई हैं। वही मैं आप सभी लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ। आइए डियर स्टूडेंट्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप देख पा रहे होंगे यहाँ लिखा हुआ है छात्र कॉर्नर। यहाँ पर जब आप ऑफिशियल वेबसाइट पर जाएंगे, डिजी शक्ति पोर्टल आप गूगल पे करेंगे तो ओपन करेंगे, उसमें छात्र कॉर्नर बना होगा जहां छात्रों के लिए निर्देश दिया गया है। आप भी इसको ओपन करके देख सकते हैं। अब देखिए छात्रों के लिए निर्देश क्या दिया गया है। लिखा जा रहा है कि इस योजना के तहत छात्रों को Tablet Smartphone प्राप्त करने के लिए कहीं भी पंजीकरण आवेदन करने की आवश्यकता नहीं है। सबसे बड़ा कंफ्यूजन यही होता है कि सर इस योजना का लाभ हमें लेना है तो हम कहां पर आवेदन करें। तो स्पष्ट रूप से लिखा गया है कि इसके लिए आपको ना तो कहीं रजिस्ट्रेशन कराने की आवश्यकता है, ना तो कहीं कोई फॉर्म अप्लाई करने की आवश्यकता है। स्टूडेंट्स के द्वारा ऐसा कुछ किए जाने की जरूरत नहीं है। अगला लिखा है, छात्रों के लिए पूरी प्रक्रिया में किसी भी समय कोई लॉगिन आईडी नहीं बनाई जाएगी। मीन्स आप सभी लोगों के लिए कोई लॉगिन आईडी, पासवर्ड ये सब नहीं होगा। भाई जब हम अप्लाई ही नहीं करेंगे तो हमारे लिए लॉगिन पासवर्ड आईडी कहाँ से बनेगी। अगला लिखा है, संबंधित कॉलेज विश्वविद्यालयों को अपने छात्र नामांकन डेटा प्रदान करेंगे जिसे पोर्टल पर अपलोड किया जाएगा। समझ गए? तो आप जिस संस्थान में पढ़ रहे हैं, जिस कॉलेज से आप बिलोंग करते हैं, आपके कॉलेज के माध्यम से ही आपका डेटा वहां पर अपलोड करा जाएगा आपको किसी प्रकार का कोई आवेदन करने की, कोई रजिस्ट्रेशन करने की आवश्यकता नहीं है। संबंधित संस्थान में जिस संस्थान के आप छात्र हैं, आपके संस्थान के द्वारा ही आपका डाटा अपलोड होता है। अगर कोई डाटा वहां पर अवेलेबल नहीं होता है तो जाहिर सी बात है संस्थान आपसे कलेक्ट कर लेगा, लेकिन वो आपका हेडेक नहीं है, वो संस्थान का हेडेक है। संस्थान आप सभी लोगों का डाटा वहां पर जरूर से जरूर अपलोड करेगा। अगला है डाटा अपलोड और सत्यापित होने के बाद प्रत्येक छात्र छात्रा को अपने Tablet Smartphone को प्राप्त करने के लिए डिजी शक्ति वेबसाइट W W W dot Digi Shakti U P dot government dot in के होम पेज पर दिए गए ई के वाई सी मेरी पहचान पोर्टल बटन के माध्यम से शीघ्र अतिशीघ्र अपना आधार प्रमाणीकरण पूर्ण करना होगा। अब ये आप सभी लोगों के लिए है, इसको छात्र करेंगे क्या? डाटा जब अपलोड हो जाएगा, सत्यापित हो जाएगा, तो प्रत्येक छात्र छात्रा को, स्टूडेंट को अपने Tablet Smartphone को प्राप्त करने के लिए डिजी शक्ति वेबसाइट होगी, वहां पर ई के वाई सी मेरी पहचान पोर्टल पर क्लिक करके वहां पर जा करके उसका वेरिफिकेशन करना होगा, प्रमाण देना होगा। कब करना है ये आपके संस्थान के माध्यम से आप सभी लोगों को सूचना मिलेगी। ऐसा पहले नहीं होता था। जिन स्टूडेंट्स को इस योजना का लाभ मिल चुका है उन स्टूडेंट्स में नहीं है। अब की बार से अपडेट आई है कि ये चीज करना पड़ेगा। आधार वेरिफिकेशन होना मस्ट हो गया है, जिससे डुप्लीकेसी ना आए, किसी को, किसी बच्चे को, किसी बच्चे का Tablet Smartphone किसी दूसरे को ना मिले। इन बातों को ध्यान में रखते हुए यह योजना यहाँ पर लाई गई है। तो जब आप लोगों का वहां पर वेरिफिकेशन हो जाएगा तो आपके संबंधित संस्थान के द्वारा आपको सूचना प्रदान की जाएगी कि भैया डिजी शक्ति पोर्टल पे चले जाओ और अपनी ई के वाई सी कंप्लीट कर लो। सो आपको अपने कॉलेज के, अपने संस्थान के कांटेक्ट में रहना होगा और उसके माध्यम से आपको जानकारी मिल जाएगी। आगे कह रहे हैं कि डाटा में किसी प्रकार की गड़बड़ी होने पर छात्र इसकी सूचना अपने कॉलेज के नोडल अधिकारी को दे सकते हैं। जैसे जब आप ई के वाई सी के द्वारा प्रमाणीकरण वहां करेंगे तो कभी-कभी वो फेल बता देगा या कोई मिस्टेक वहां पर बताएगा। उस सिचुएशन में आपको कहाँ जाना है, अपने कॉलेज के नोडल अधिकारी के पास जाना है। आपके कॉलेज में नोडल अधिकारी बने होंगे, वहां पर जब आप अपने कॉलेज के बाबू से या किसी टीचर से पूछेंगे तो आप सभी लोगों को वहां पर जानकारी मिल जाएगी। आगे कह रहे हैं छात्रों को उनके Tablet Smartphone की स्थिति के बारे में एसएमएस द्वारा नियमित अपडेट प्राप्त होते रहेंगे। जब आपका जो डेटा है वो वेरीफाई हो जाएगा और आप इस योजना के लिए सेलेक्ट हो जाएंगे तो आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर मैसेज आता है कि congratulations you are selected for this योजना। उस योजना का नाम उसमें लिखा रहेगा। आपको मैसेज के माध्यम से अपडेट मिल जाएगी। तो डियर स्टूडेंट्स, आप सभी लोगों ने देखा कि यहाँ जो निर्देश है जो मैंने आप सभी लोगों को दिखाया, यह ऑफिशियल है। बच्चे लगातार परेशान रहते हैं कि कैसे हमें क्या करना है, किस तरीके से हमें इस योजना का लाभ मिल जाए। तो डियर स्टूडेंट्स, अगर आप इस योजना के अंतर्गत लाभान्वित होना चाहते हैं तो आपको ज़्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं है, आपके माध्यम से कुछ होना ही नहीं है, आप इसमें कुछ नहीं कर सकते हैं। ये संस्था के द्वारा क्रियान्वित होगा, संस्था के द्वारा आपका डेटा अपलोड होगा, वहां पर वेरिफिकेशन होगा, वेरिफिकेशन के बाद आपको ई केवाईसी केवल करना होगा। आप उसके अतिरिक्त आपकी यहाँ पर किसी प्रकार की कोई जिम्मेदारी नहीं है। ये जो इंफॉर्मेशन मैं आपको प्रोवाइड करा रहा हूँ ये ऑफिशियल वेबसाइट की है। अगर आपको भरोसा ना हो तो आप ऑफिशियल वेबसाइट पे विजिट कर सकते हैं, डिजी शक्ति पोर्टल या डिजी शक्ति आप सर्च कर लेंगे गूगल पे, आपको ऑफिशियल वेबसाइट मिल जाएगा। वहां पर आप सभी लोगों को सारी जानकारी प्राप्त हो सकती है और समय समय पर वहां पर नई नई अपडेट भी जारी होती रहती है। उम्मीद करता हूं कि ये जो जानकारी मैंने आप सभी लोगों को प्रोवाइड कराई है ये बहुत ही बेहतरीन तरीके से आप सब लोगों को समझ में आ गई होगी, कहीं किसी प्रकार का कोई डाउट नहीं होगा। अगर इस योजना से रिलेटेड आपके माइंड में किसी प्रकार का कोई और क्वेश्चन आ रहा है, कोई डाउट आ रहा है, तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर पूछ सकते हैं। मैं आप सभी लोगों की मदद करने का पूरा का पूरा प्रयास करूंगा। बाकी डियर स्टूडेंट्स, कोई डाउट हो, कोई क्वेश्चन हो, कोई सजेशन है, तब भी आप सभी लोग इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट करके हमें जरूर से जरूर बताइएगा, जिससे हम आप सभी लोगों के लिए बेहतर से बेहतर कंटेंट प्रोवाइड करा सकें और आपकी ज़्यादा से ज़्यादा मदद कर सकें। उम्मीद करता हूं आपने वीडियो को ध्यान से सुना होगा, समझा होगा, सारी बातें क्लियर हुई होंगी। तो ठीक है डियर स्टूडेंट्स, आज का ये वीडियो यहीं पर हम समाप्त करते हैं। एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन ये है कि अगर आपने अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल को नहीं ज्वाइन किया है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं अपने टेलीग्राम चैनल का लिंक दे दे रहा हूं। आप सभी लोग टेलीग्राम चैनल को जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। कोई इंपॉर्टेंट नोटिस आती है, कोई पीडीएफ आता है तो मैं वहीं आप सभी लोगों को प्रोवाइड करता हूं, इसलिए आप सभी लोग टेलीग्राम चैनल को जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिए। बाकी आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए शानदार रहिए और पढ़ते रहिए।